हाँ जी स्टूडेंट्स, तो matrix and determinants डेढ़ महीने के बाद फाइनली ये कंप्लीट हुआ आपका यूनिट। अच्छे तरीके से हमने यहां पर बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट किया था कि matrix क्या होता है, एडिशन ऑफ matrix क्या होता है, सब्ट्रैक्शन ऑफ matrix क्या होता है, मल्टीप्लिकेशन ऑफ matrix क्या होता है, स्केलर matrix क्या होता है, टाइप्स ऑफ matrix क्या होता है, ट्रांसपोज ऑफ matrix क्या होता है, इनवर्स ऑफ matrix क्या होता है, माइनर क्या होते हैं, कोफैक्टर क्या होते हैं, ये सब चीजों को हम समझते हुए फिर उसके बाद एप्लीकेशन ऑफ matrix पे गए, जहां पर हमने समझा कि एडिशन ऑफ matrix कैसे यूज करते हैं और मल्टीप्लिकेशन ऑफ matrix कैसे यूज करते हैं। उसके बाद हम लीनियर इक्वेशन पे गए, जहां पर हमने एक्स वाई जेड के हमें वैल्यूज फाइंड करनी थी, वेरिएबल्स की वैल्यू हमें फाइंड करनी थी। उसके बाद हम गए कि इस क्वेश्चंस के अंदर जो है एप्लीकेशन ऑफ लीनियर इक्वेशन पे हम गए, तो वहां पर किस तरीके से इक्वेशन ड्रॉ कर करके matrix के फॉर्मूला करके सॉल्व करना है। लेकिन बात यहीं पर खत्म नहीं हुई थी, इसके बाद भी जो पेपर में आजकल आ रहा था आपका, आपका लियोन्टिफ इनपुट आउटपुट आपका मॉडल आ रहा था, जैसे सवाल अपने सामने स्क्रीन पर आप देख भी रहे, इस तरह क्वेश्चन आ रहे थे। फिर हमने इस टॉपिक को भी कवर करा और इसको बड़े डिटेल में डीप में जाकर के हमने पढ़ा और इस तरीके से कुछ भी नहीं छोड़ा आपका। Matrix and determinants में हर एक चीज मैंने कवर करवा दिया है। पूरा आपका पेड कोर्स में पूरा का पूरा आपका ये एंड हो गया है। अब नया क्लास नया यूनिट स्टार्ट करने जा रहा हूं, उसमें matrix एंड determinants उसका कोई लिंक नहीं है, जिसने कर रखा है उसको भी कोई एडवांटेज नहीं मिलेगा और जिसने इस यूनिट को नहीं कर रखा इसका डिसएडवांटेज भी नहीं मिलेगा। बिल्कुल अपने आप में यूनिक और अपने आप में बिल्कुल फ्रेश यूनिट है, पिछले से कोई इसका लेना देना नहीं है। तो नेक्स्ट क्लास में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। यहां पर हमने जो है लगभग लगभग हमने 24 से पच्चीस, 25 क्लासेस हमने ली है पूरे एक घंटे से ऊपर की, तब जाकर के चैप्टर हमारा खत्म हो पाया है पेड कोर्सेज में। अभी आ, और तेजी से पेड कोर्स में मैं रेगुलर क्लासेस को अब यहां पर लेकर के आ रहा हूं, जिससे कि अब आप जल्दी से कोर्सेज को आगे की तरफ हम बढ़े। और मई के एंड में आपका एग्जाम है, कोशिश पूरी रहेगी कि स्टार्टिंग ऑफ अप्रैल में आपका कोर्स को फिनिश करके 10 ईयर का सॉल्यूशन आपका स्टार्ट कर दे। 10 ईयर आपको दूं, आप घर से सॉल्व करो, उसके बाद मैं आपके डाउट्स लूं, आपको मैं सॉल्व करवाऊं। ये हम लास्ट टाइम पे करेंगे तो आप फुल स्कोर पेपर में अपना कर पाएंगे। Thank you ji, thank you so much.